नमस्कार आप सभी का gs magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि जो बिहार_पुलिस का एग्ज़ाम है 24 सितंबर से शुरू होने जा रहा है और यह 24 सितंबर का जो दिनांक है, ध्यान रखिए काफ़ी नज़दीक आ चुका है, यानी कि अब आपके एग्ज़ाम में काफ़ी कम समय बच गया है। और ध्यान रखिए इस कम समय में ही हम लोग ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी माननीय रौशन आनंद सर के ऑफलाइन क्लास नोट से हम लोग स्पेशल आज बिहार_पुलिस के लिए ज्योग्राफी के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, यानी कि इस प्रैक्टिस सेट में हम लोग 100 प्रश्न देखेंगे ज्योग्राफी से। तो आप लोग इस सेशन को पूरा अटेम्प्ट कीजिए, शुरू से अंत तक देखिए। कुछ समय अपना डेली हमको दीजिए, 30 से 40 मिनट, उतना में मैं आपको ज़बरदस्त तैयारी करा दूंगा, ठीक है। और जो भी प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, ध्यान रखिए माननीय रौशन आनंद सर के नोट्स से मिलेगा और यह नोट्स जो है ऑफलाइन क्लास का नोट्स है, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं। अगर आप में से कोई इस चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट माननीय रौशन आनंद सर के नोट्स के प्रश्नों को सॉल्व कर पाएँ तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और बगल वाले घंटी को दबा दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो बिहार_पुलिस से संबंधित इस चैनल पे अपलोड किया जाए तो यूट्यूब आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचा सके, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है आज के सेशन का, प्रियट्स नामक पुस्तक जिसमें देखिए यहाँ पर पहली बार होगा, ठीक है, यानी कि प्रियट्स नामक पुस्तक जिसमें पहली बार पृथ्वी का क्रमबद्ध विवरण प्रस्तुत है का लेखक है। आपको बताना है कि प्रियट्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए जो लोग भी जवाब ऑप्शन सी बता रहे हैं, हिकेटियस, आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। यानी कि प्रियट्स नामक पुस्तक में पहली बार पृथ्वी का क्रमबद्ध विवरण किसने प्रस्तुत किया था, तो ध्यान रखिएगा हिकेटियस ने किया था। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा, इस प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा। यहीं पर बात किया जाए इरेतोस्थनीज का, तो ध्यान रखिएगा इरेतोस्थनीज ने ही सर्वप्रथम बार जियोग्राफी शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। यानी कि जियोग्राफी शब्द किसने दिया था, ध्यान रखिएगा इरेतोस्थनीज, जिस कारण इन्हें क्या कहा जाता है, भूगोल का पिता कहा जाता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कुछ विद्वान हिकेटियस को भी भूगोल का पिता मानते हैं क्योंकि इसी ने ही सर्वप्रथम बार यानी कि प्रियट्स नामक अपने पुस्तक में पृथ्वी का क्रमबद्ध विवरण प्रस्तुत किए थे, ठीक है। देखिए कुछ विद्वान मानते हैं, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा इरेतोस्थनीज अगर आ जाए कि भूगोल का पिता कौन है तो इरेतोस्थनीज आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहीं पर अगर बात कर लिया जाए, ध्यान रखिएगा यानी कि अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट का, तो ध्यान रखिएगा इन्हें जो है आधुनिक भूगोल का जनक माना जाता है, ठीक है। आधुनिक भूगोल का जनक अगर आपसे पूछ लिया जाए तो अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। कहाँ के भूगोलवेत्ता थे, तो ध्यान रखिएगा जर्मनी, ठीक है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी होगा आपका सही जवाब।
अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर दो नंबर, पुडुचेरी का कौन सा जिला पश्चिमी तट पर है? देखिए पुडुचेरी में कुल कितने जिले हैं? तो ध्यान रखिएगा चार जिला है। कितने जिला है? चार, आप लोग ध्यान रखिएगा। कौन कौन जिला है? तो ध्यान रखिएगा कराईकल है, यनम है, माहे है और एक खुद पुडुचेरी है, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, माहे। कहाँ पड़ता है माहे? तो आप लोग ध्यान रखिएगा केरल में पड़ता है, ठीक है। वही बात कर लिया जाए यनम, यनम का लोकेशन आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा आंध्र प्रदेश, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, आंध्र प्रदेश आप लोग ध्यान रखिएगा। वही अगर पुडुचेरी का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा तमिलनाडु में है, तमिलनाडु आप लोग ध्यान रखिएगा। और कराईकल का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा यह भी किस में है, तमिलनाडु में ही है, ठीक है। तो आपसे पूछ लिया जाए कि पुडुचेरी में कुल कितने जिले हैं तो ध्यान रखिएगा चार जिला है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर पश्चिमी तट पर स्थित जिला पूछा गया है तो माहे ध्यान रखिएगा कहाँ पड़ता है, केरल में पड़ता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर तीन नंबर, मेघालय स्थित चेरापूंजी किस पहाड़ी पर स्थित है? देखिए चेरापूंजी किस पहाड़ी पर स्थित है आप सभी को बताना है। तो देखिए खासी पहाड़ी आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि चेरापूंजी किस पहाड़ी पर है, खासी पहाड़ी पर है, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न आपका चार नंबर है, भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणतम बिंदु। देखिए इस प्रश्न को काफी लोग गलत भी जवाब देंगे इसका, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि जब पूछ लिया जाए भारत की मुख्य, देखिए यहाँ पर मुख्य लग जाए ना, तो ध्यान रखिएगा भारत का मुख्य दक्षिणतम बिंदु कौन है, तो केप कमोरिन का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। कहाँ पड़ता है, तो तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है, तमिलनाडु में इसका लोकेशन है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। यही अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का दक्षिणतम बिंदु, ठीक है, तो इंदिरा पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा, जबकि इंदिरा कॉल हो जाएगा उत्तरी बिंदु, ठीक है, उत्तरी बिंदु हो जाएगा इंदिरा कॉल, इस बात को ध्यान रखिएगा। मुख्य भूमि का पूछा गया है, ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा इस। चलिए अगला प्रश्न आपका पांच नंबर है, काफी इजी प्रश्न है, चैप्टर एक से ही है, यानी कि ज्योग्राफी का जो आपका चैप्टर वन है, वन से ही प्रश्न है। मैं चाहूँगा इस प्रश्न का आंसर आप लोग खुद कमेंट में बताइए। और देखिए एक प्रश्न मैं डेली आपको देता हूँ, एच डब्ल्यू के माध्यम से आपको बताना होता है कमेंट में, तो इस प्रश्न का भी आंसर आपको बताना होगा कमेंट में। आज का यह आपका क्वेश्चन फाइव एच डब्ल्यू के रूप में रहेगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न है छः नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? देखिए यहाँ पर सही नहीं पूछा गया है तो आपका क्या होगा सही जवाब आपको बताना है। तो देखिए अगर इस प्रश्न के लिए सही जवाब का बात किया जाए तो ऑप्शन सी हो जाएगा, जो आपका 10 डिग्री चैनल है। ध्यान रखिएगा 10 डिग्री जो चैनल है दक्षिणी अंडमान को लिटिल अंडमान से अलग नहीं करता है, यह कथन क्या है, बिल्कुल गलत है।
आपका जो है 10 डिग्री चैनल जो है अंडमान को निकोबार से अलग करता है, ठीक है, न कि दक्षिणी अंडमान को लिटिल अंडमान से, ठीक है। तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। देखिए नहीं पूछा गया है, यानी कि गलत कथन पूछा गया है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। वहीं 9 डिग्री चैनल का अगर मैं बात कर लूँ तो यह जो होता है मिनिकॉय को लक्षद्वीप से अलग करता है, ठीक है, यानी कि 9 डिग्री चैनल मिनिकॉय को लक्षद्वीप से अलग करता है, 5 डिग्री चैनल मालदीव को लक्षद्वीप से अलग करता है। वहीं 6 डिग्री चैनल आपसे पूछा जाए तो ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से अलग करता है, यानी कि ए, बी और डी आपका ऑप्शन सही है, गलत पूछा है ऑप्शन सी आप लोग ध्यान रखें। अगला प्रश्न है 7 नंबर, निम्नलिखित में कौन सा राज्य सेवन सिस्टर का हिस्सा नहीं है? देखिए भारत के उत्तर पूर्वी 7 राज्यों को सेवन सिस्टर के सीरीज में रखा गया है और ध्यान रखिएगा सेवन सिस्टर में कुल कितने राज्य शामिल है, 7 राज्य शामिल है, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, यानी कि ये जो 7 राज्य है सेवन सिस्टर में शामिल है। यहाँ पर देख लीजिए कौन शामिल नहीं है, तो सिक्किम शामिल नहीं है, बाकी मणिपुर, मेघालय, नागालैंड क्या है सेवन सिस्टर में शामिल राज्य है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका देखिए 8 नंबर, निम्नलिखित में से कौन गोंडवाना लैंड का हिस्सा है? देखिए जब पेंजिया का विभाजन हुआ तो दो स्थल खंडों का क्या हुआ, निर्माण हुआ, जिसमें एक को गोंडवाना लैंड कहा गया और दूसरे को अंगारा लैंड यानी कि लॉरेशिया कहा गया, ठीक है। यहाँ पर देखिए गोंडवाना लैंड का बात किया गया है कि कौन इसका हिस्सा है, तो ध्यान रखिएगा गोंडवाना लैंड में यानी कि आपका मेडागास्कर आता है, ठीक है, अमेरिका यानी कि दक्षिणी अमेरिका आता है, अंटार्कटिका आता है, प्रायद्वीपीय भारत आता है, अफ्रीका आता है, ऑस्ट्रेलिया आता है, ठीक है। वही अगर बात किया जाए ग्रीनलैंड एशिया, ठीक है, ग्रीनलैंड एशिया, उत्तरी अमेरिका और यूरोप का बात किया जाए तो यह अंगारा लैंड में आते हैं, ठीक है। यहाँ पर गोंडवाना लैंड पूछा गया है, आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है देखिए 9 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा चट्टान जीवाश्म युक्त है? देखिए जीवाश्म युक्त अगर आपसे पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि विंध्य, विंध्य क्रम के चट्टान से क्या है यानी कि जीवाश्म युक्त है, ठीक है। 9 नंबर प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा चट्टान जीवाश्म युक्त है? देखिए जीवाश्म युक्त पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा विंध्य, विंध्य चट्टान क्या है, जीवाश्म युक्त है, यानी कि बाकी धारवाड़, अक्रियन, कुडप्पा में जीवाश्म का क्या होता है, अभाव होता है, ठीक है।
दस नंबर प्रश्न है, भारत का नवीनतम भूगर्भिक संरचना कौन सा है? देखिए नवीनतम अगर आपसे पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी को, यानी कि उत्तर भारत का मैदान, ठीक है, उत्तर भारत का मैदान आप लोग ध्यान रखिएगा। दस के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने भू संततियों को पर्वतों का पालना कहा है? ध्यान रखिएगा कोबर, ठीक है, कोबर ने भू संततियों को पर्वतों का क्या कहा है? पालना। आपके इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी होगा। बारह नंबर प्रश्न है, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है, शिवालिक का निर्माण किस काल में हुआ है आप सभी को बताना है। तो देखिए आप लोग ध्यान रखिएगा सेनोजोइक में, यानी कि सेनोजोइक काल में किसका निर्माण हुआ है? शिवालिक श्रेणी का, आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल है? कौन सा मरुस्थल है आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा सिंधु क्षेत्र क्या है? मरुस्थल है, ठीक है। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर चौदह नंबर, निम्नलिखित हिमालय की लंबाई की दृष्टि से अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। देखिए लंबाई पूछा गया है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न। चलिए तो देखिए अगर लंबाई का बात कर लिया जाए तो पंजाब हिमालय का लंबाई कितना है? 560 किलोमीटर, ठीक है। वही कुमाऊं का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा 320 किलोमीटर है, ठीक है, क्या है? 320 किलोमीटर। नेपाल हिमालय की लंबाई कितना है तो ध्यान रखिएगा 800 किलोमीटर है, ठीक है, 800 किलोमीटर है। और देखिए असम का कितना है तो ध्यान रखिएगा 750 किलोमीटर है, कितना है? 750 किलोमीटर है। अब आप लोग इसको सजा दीजिए तो पहले क्या आएगा, यानी कि 320 कुमाऊं आएगा, ठीक है, यानी कि दो से आपका देखिए पूछा क्या है, अवरोही क्रम पूछा है, यानी कि आपसे पूछा है अवरोही मतलब क्या हुआ, घटते हुए क्रम, ठीक है। तो देखिए अवरोही क्रम अगर आपसे पूछ लिया गया है तो 14 के लिए सही जवाब क्या होगा आपका, तो ध्यान रखिएगा यानी कि घटते क्रम में पहले 800 आएगा, 750 आएगा, ठीक है, पाँच सौ बीस, सॉरी पाँच सौ साठ आएगा और 320 किलोमीटर आएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है, यानी कि 3 4 1 2 हो जाएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए 15 नंबर, निम्नलिखित में से किस राज्य में हिमालय पर्वत का विस्तार नहीं है? देखिए किस राज्य में हिमालय पर्वत का विस्तार नहीं है आप सभी लोगों को बताना है। ध्यान रखिएगा भारत के कुल 11 राज्य और 2 केंद्र शासित प्रदेश में हिमालय पर्वत का विस्तार है। और आप लोग ध्यान रखिएगा वह 11 राज्य जो है आप लोगों को ध्यान रखना है, उत्तराखंड है, सिक्किम है, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर को आप लोग ध्यान रखिएगा, मिजोरम और त्रिपुरा, यही 11 राज्य में हिमालय पर्वत का विस्तार है। वही अगर केंद्र शासित प्रदेश का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा जम्मू और कश्मीर में हिमालय पर्वत का क्या है विस्तार है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए अगर आप इस प्रश्न पंद्रह का सही जवाब का चयन कीजिएगा तो झारखंड में इसका विस्तार नहीं है, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। देखिए सोलह नंबर प्रश्न है, हिमालय स्थित भारत की सबसे ऊंची चोटी। काफी लोग इस प्रश्न का गलत जवाब बताएंगे, ऑप्शन ए बताएंगे केटू। देखिए प्रश्न के लैंग्वेज को पढ़िए, हिमालय स्थित भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी कंचनजंगा हो जाएगा, ठीक है। कंचनजंगा का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कंचन जो जंगा है कहाँ पड़ता है तो सिक्किम, ध्यान रखिएगा। और इसकी आपसे पूछ लिया जाए ऊंचाई तो पचासी सौ अंठानवे मीटर आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। वही केटू का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा काराकोरम पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी क्या है, यानी कि सबसे ऊंची पर्वत चोटी पूछ लिया जाए तो केटू ध्यान रखिएगा, यानी कि गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। और ध्यान रखिएगा यानी कि भारत की सबसे ऊंची चोटी है कौन, केटू, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। इसकी ऊंचाई पूछ लिया जाए तो छियासी से ग्यारह मीटर आप लोग ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पर हिमालय स्थित भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछा गया है तो ऑप्शन डी कंचनजंगा। अगला प्रश्न है आपका सत्रह नंबर, देवसा दर्रा किस राज्य में है? देखिए देवसा दर्रा पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हिमाचल प्रदेश में हो जाएगा यह दर्रा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए आप लोग ध्यान रखिएगा। अठारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में आदम ब्रिज यानी कि राम सेतु का भाग है, कौन सा भाग है आप सभी को बताना है। तो देखिए अठारह के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, पंबन द्वीप, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा यह द्वीप जो हो जाएगा मनार की खाड़ी में स्थित है, ठीक है, यानी कि मनार की खाड़ी में स्थित है, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा घाटी अपनी जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है? जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध घाटी आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा मौन घाटी, ठीक है, मौन घाटी आप लोग ध्यान रखिएगा। आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा मौन घाटी, ठीक है, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर पूछा गया है आपका, देखिए अब बीस नंबर प्रश्न, टिक्करपाड़ा पर्वत श्रेणी और नयागढ़ पर्वत श्रेणी के बीच कौन सी नदी बहती है? ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, ऑप्शन आपके पास है, देखिए आपके सामने है, ऑप्शन आपके सामने है, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो महानदी आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी। इक्कीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी का संबंध मकर रेखा से है? देखिए मकर रेखा अगर आपसे पूछ लिया गया है तो पिछले सेशन में भी हम इस प्रश्न को कराए हैं, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी को बारमेजो नदी से इसका संबंध है, ठीक है।
अगला प्रश्न है 22 नंबर, निम्नलिखित में से किस महादेश का संबंध कर्क रेखा से नहीं है? देखिए इस प्रश्न को भी पिछले सेशन में हम कराए हैं, यूरोप आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर देखिए 23 नंबर जो प्रश्न है, पिंडार नदी अलकनंदा से मिलती है, किस स्थान पर मिलती है आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न को भी हम सॉल्व कराए हुए हैं, ध्यान रखिएगा कर्णप्रयाग में मिलती है, ऑप्शन नंबर सी आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है देखिए 24 नंबर, चमेरा बांध परियोजना किस नदी पर है? चमेरा बांध परियोजना बताना है किस नदी पर है। तो ध्यान रखिएगा चमेरा बांध परियोजना ऑप्शन नंबर बी रावी नदी पर है। ठीक है, रावी नदी आप लोग ध्यान रखिएगा। और ध्यान रखिएगा यह परियोजना जो है हिमाचल प्रदेश में, कहाँ है? हिमाचल प्रदेश, आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है 25 नंबर आपका, निम्नलिखित में कौन सा एक मानव निर्मित झील है? मानव निर्मित झील आपको बताना है कौन सा है। ध्यान रखिएगा पेरियार झील। ठीक है, पेरियार झील कहाँ पड़ता है? केरल, आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है चचाई जलप्रपात किस नदी पर है? चचाई जलप्रपात आप सभी को बताना है। तो देखिए ऑप्शन सी बिहार, यानी कि बीहर नदी आप लोग ध्यान रखिएगा, बीहर नदी पर स्थित है चचाई जलप्रपात। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है देखिए यहाँ पर 27 नंबर, पहली बार रेड डाटा बुक किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? देखिए पहली बार पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी को आप लोग, यानी कि 1964 में हुआ था। ठीक है, 27 के लिए सही जवाब आपका उन्नीस सौ चौंसठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 28 नंबर, पश्चिमी विक्षोभ लाभदायक है, किस फसल के लिए पश्चिमी विक्षोभ लाभदायक है आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन सी सरसों के लिए आप लोग ध्यान रखिएगा। और सरसों जो है कौन सा फसल है आप लोगों को बताना है। तो ध्यान रखिएगा सरसों जो हो जाएगा आपका रबी फसल हो जाएगा। 30 नंबर प्रश्न है, दक्षिणी पश्चिमी मानसून की दिशा होती है, दिशा पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आप लोग उत्तर पूर्व होता है। ठीक है, ऑप्शन बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। 31 नंबर प्रश्न है, भारत का सबसे सफेद मरुस्थल कहाँ है? देखिए भारत का पूछा गया है, ध्यान रखिएगा सफेद मरुस्थल पूछा गया है, तो कक्ष कारण आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न है 32 number, inter tropical convergence zone ITCZ एक निम्न वायुदाब पेटी स्थित है। देखिए किस क्षेत्र में है या किसके मध्य में है आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा भूमध्य रेखा पर स्थित है। ठीक है, 32 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 33 नंबर प्रश्न है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई? तो देखिए इसकी जो स्थापना पूछा गया है उन्नीस सौ उनतीस, आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही।
चलिए अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, लेटेराइट मृदा का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? तो लेटेराइट मृदा का सर्वाधिक विस्तार अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा चौंतीस के लिए केरल में हो जाएगा और यह कुल भारत के भूभाग के चार प्रतिशत क्षेत्र पर मृदा यह पाया जाता है लेटेराइट, ठीक है। अगला प्रश्न है पैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से किस मिट्टी को अदेव मात्रिक मिट्टी कहा जाता है? अदेव मात्रिक मिट्टी किस मिट्टी को कहा जाता है? ध्यान रखिएगा आप लोग पैंतीस के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी काली मिट्टी, और काली मिट्टी कपास के लिए उपयोगी होती है और इसे रेगुर मृदा या रेहण मृदा भी कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है डैश पीएच का मान वाले मृदा को बेहतर माना जाता है। तो ध्यान रखिएगा अगर पीएच पूछा गया है तो देखिए पीएच के लिए आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि छत्तीस नंबर प्रश्न के लिए छः से सात पीएच, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए सैंतीस नंबर, मृदा का अपरदन कितने चरण में होता है? तो मृदा का जो अपरदन होता है पांच चरणों में होता है, ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड का गठन कब किया गया? तो इसका जो गठन किया गया था ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब। उनतालीस नंबर प्रश्न है सिंचाई का दूसरा प्रमुख साधन क्या है? सिंचाई का दूसरा प्रमुख साधन आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा नहर है, ठीक है, नहर है, ठीक है। चलिए चालीस नंबर प्रश्न है भारत की प्रथम राष्ट्रीय जल नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो जल नीति की घोषणा आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा चालीस के लिए ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सतासी में किया गया था, ठीक है। इस प्रश्न के लिए सही जवाब उन्नीस सौ सतासी ऑप्शन बी हो जाएगा। इकतालीस नंबर प्रश्न है राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? देखिए कौन होता है इसके अध्यक्ष आपको बताना है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब यानी कि प्रधानमंत्री हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी इसके अध्यक्ष होते हैं। बयालीस नंबर प्रश्न है भारत में सबसे अधिक सिंचाई किस परियोजना से किया जाता है? किस परियोजना से किया जाता है आपको बताना है। तो देखिए बयालीस के लिए ध्यान रखिएगा लघु लघु सिंचाई परियोजना के माध्यम से किया जाता है, ठीक है। तैंतालीस नंबर प्रश्न है फर्टिगेशन सिंचाई का जन्मदाता देश कौन सा है? फर्टिगेशन आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा चार ऑप्शन आपके पास दिया गया है और आपके प्रश्न का सही जवाब इजराइल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चौवालीस नंबर प्रश्न है विश्व का प्रमुख खाद्य फसल क्या है? देखिए विश्व का प्रमुख खाद्य फसल आपको बताना है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा गेहूं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है हरित क्रांति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता कौन थे? तो हरित क्रांति शब्द का सर्वप्रथम बार प्रयोग विलियम गॉड ने किया था, ऑप्शन सी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। छियालीस नंबर प्रश्न है श्वेत क्रांति से सर्वाधिक लाभान्वित राज्य आपको बताना है। देखिए श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? दूध उत्पादन से संबंधित है और सर्वाधिक यानी कि लाभान्वित राज्य गुजरात आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। छियालीस के लिए ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब।
अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर सैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? कौन सा विकल्प सही नहीं है? मूक क्रांति मोटे अनाज से सही है, भूरी क्रांति उर्वरक से, गुलाबी क्रांति औषधि उत्पादन से, यह भी सही है। वही बात किया जाए यानी कि सेफ्रॉन क्रांति, तो ध्यान रखिएगा सेफ्रॉन जो क्रांति हो जाएगा यह भिंडी से संबंधित नहीं है, यह केसर के उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है सेफ्रॉन क्रांति, आप लोग ध्यान रखिएगा, नहीं पूछा गया है, ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्तनतरी कृषि को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है ध्यान रखिए, तो कुमारी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुमारी, यानी कि अड़तालीस, सॉरी कुमारी नहीं, दीपा कहा जाता है, दीपा। आप लोग ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा। उनचास नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय जैविक खेती परियोजना की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में की गई? पंचवर्षीय योजना पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी दसवीं पंचवर्षीय योजना, उनचास के लिए सही जवाब ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न है पचास नंबर, भारत में सबसे अधिक सस्य गहनता में दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य है? दूसरे स्थान पर अगर आपसे पूछा गया है हरियाणा, आप लोग ध्यान रखिएगा, पचास के लिए सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न इक्यावन नंबर है, कल्याण सोना, राज तीस सतहत्तर, अर्जुन इत्यादि किस फसल की किस्में हैं? तो ध्यान रखिएगा गेहूं की किस्में हैं, ठीक है, गेहूं की किस्में हैं, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी इक्यावन के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न बावन नंबर, तंबाकू के उत्पादन किस प्रकार की मृदा में होता है? ध्यान रखिएगा तंबाकू में जो नशीला पदार्थ पाया जाता है निकोटीन पाया जाता है, और तंबाकू के उत्पादन में प्रथम स्थान पर आंध्र प्रदेश है। और देखिए किस प्रकार के मृदा में इसका उत्पादन होता है, तो ध्यान रखिएगा जलोढ़ तथा काली मृदा, ऑप्शन नंबर डी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। तिरपन नंबर प्रश्न है, भारत में पवन ऊर्जा का सबसे ज्यादा उत्पादन कौन सा राज्य करता है? पवन पवन ऊर्जा पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा तिरपन के लिए तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु आप लोग ध्यान रखिएगा। चौवन नंबर प्रश्न है, भारत से सबसे अधिक जल विद्युत ऊर्जा का उत्पादन कौन सा राज्य करता है? कौन सा राज्य करता है आप सभी को बताना है। तो देखिए चौवन के लिए सही जवाब ऑप्शन ए को ध्यान रखिएगा कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक हो जाएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है पचपन नंबर, निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? देखिए सही नहीं है कौन विकल्प, तो ध्यान रखिएगा मणिकरण कहाँ है? हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। पुगा घाटी लद्दाख, सूरजकुंड झारखंड, आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, ज्वालामुखी महाराष्ट्र से संबंधित नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अंडमान निकोबार द्वीप समूह से यानी कि संबंधित हो जाएगा कौन, यानी कि ज्वालामुखी, आप लोग ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र से संबंधित नहीं है, यही पूछा गया है नहीं, तो ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब।
छप्पन नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पर जैतापुर नाभिकीय ऊर्जा केंद्र किस राज्य में है? जैतापुर के बारे में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा छप्पन के लिए ऑप्शन नंबर डी महाराष्ट्र में हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है संतावन नंबर, सुरमा घाटी तेल क्षेत्र किस राज्य में है? देखिए सुरमा घाटी तेल क्षेत्र का अगर बात किया जाए तो असम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। कहलगांव एनटीपीसी केंद्र अवस्थित है, तो कहलगांव देखिए अपने बिहार में है और ध्यान रखिएगा बिहार के किस जिला में है, तो अंठावन के लिए ऑप्शन सी भागलपुर आप लोग ध्यान रखिएगा। उनसठ नंबर प्रश्न है, ओएनजीसी का गठन किस वर्ष हुआ था? ओएनजीसी का गठन किस वर्ष हुआ था आपको बताना है। तो देखिए 1956 में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। साठ नंबर प्रश्न है, भारत का रूर प्रदेश किसे कहा जाता है, यानी कि किस राज्य में अवस्थित है? देखिए छोटा नागपुर के पठार को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है और यह झारखंड में स्थित है। साठ के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है इकसठ नंबर, भारत की द्वितीय औद्योगिक नीति किस वर्ष आया था? देखिए द्वितीय औद्योगिक नीति का अगर बात किया जाए तो इकसठ के लिए ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ छप्पन में आया था, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को। अगर प्रथम आपसे पूछ ले तो उन्नीस सौ अड़तालीस आप लोग ध्यान रखिएगा, द्वितीय उन्नीस सौ छप्पन, ठीक है। बासठ नंबर प्रश्न है, हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड राउरकेला किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया? देखिए राउरकेला के बारे में अगर आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा बासठ के लिए ऑप्शन बी जर्मनी के सहयोग थे, ठीक है, जर्मनी के सहयोग से इसे स्थापित किया गया, ठीक है। और ध्यान रखिएगा राउरकेला उड़ीसा राज्य में है, कहाँ है? उड़ीसा, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए तिरसठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा लौह इस्पात संयंत्र स्टेनलेस स्टील का उत्पादन करता है? कौन सा करता है स्टेनलेस स्टील का उत्पादन आपको बताना है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए ध्यान रखिएगा सलेम लौह इस्पात संयंत्र, सलेम लौह इस्पात संयंत्र का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। चौसठ नंबर प्रश्न है, नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी नालको अवस्थित है, किस राज्य में अवस्थित है नालको आप लोगों को बताना है। तो देखिए चौंसठ का सही जवाब आपके सामने होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर आप लोग ध्यान रखिएगा सी को महाराष्ट्र में हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा महाराष्ट्र के रत्नागिरी, ठीक है, आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है पैंसठ नंबर, पश्मीना ऊन की प्राप्ति होती है, किससे प्राप्त होता है पश्मीना ऊन आपको बताना है। तो देखिए पैंसठ के लिए ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, बकरी से प्राप्त होता है, ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है छियासठ नंबर, किस रेशम के उत्पादन में भारत को एकाधिकार प्राप्त है? देखिए मूंगा रेशम आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि छियासठ के लिए सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, मूंगा रेशम के उत्पादन में भारत को एकाधिकार प्राप्त है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके सामने देख लीजिए, यानी कि आपका जो सड़सठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस उद्योग को विकास उद्योग कहा जाता है? किस उद्योग को विकास उद्योग कहा जाता है? ध्यान रखिएगा मोटर गाड़ी उद्योग, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सड़सठ के लिए आपका सही जवाब। ठीक है, यानी कि सड़सठ के लिए ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा। अड़सठ नंबर प्रश्न है, देश का प्रथम सफलतम कागज उद्योग की स्थापना किस स्थान पर की गई? सफलतम पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, यानी कि पश्चिम बंगाल, ऑप्शन नंबर सी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, यानी कि अड़सठ के लिए आपका सही जवाब सी आप लोग ध्यान रखिएगा पश्चिम बंगाल। ठीक है, यानी कि पश्चिम बंगाल के कोलकाता आप लोग ध्यान रखिएगा, अड़सठ के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर बहुत लोग देखिए बताएंगे लखनऊ, तो देखिए दृष्टि मानता है पश्चिम बंगाल कोलकाता को, लूसेंट पढ़िएगा तो उसमें मिलेगा लखनऊ। ठीक है, चलिए तो आप लोग ध्यान रखिएगा पश्चिम बंगाल लखनऊ। ठीक है, प्रश्न है आपका अड़सठ नंबर, देखिए देश का प्रथम सफलतम कागज उद्योग की स्थापना किस स्थान पर की गई? ध्यान रखिएगा अठारह सौ सड़सठ में पश्चिम बंगाल। ठीक है, पश्चिम बंगाल का बालीगंज स्थान आप लोग ध्यान रखिएगा, प्रथम सफलतम कारखाना कागज का स्थापित किया गया था। ठीक है, आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, भारत की प्रथम राष्ट्रीय वन नीति में संशोधन किस वर्ष हुआ? देखिए वन नीति में संशोधन आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा 1988 में हुआ, ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा। सत्तर नंबर प्रश्न है, सामाजिक वानिकी कार्यक्रम को किस पंचवर्षीय योजना का अंग बनाया गया? किस पंचवर्षीय योजना का अंग बनाया गया? तो ध्यान रखिएगा छठी पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति का घर कहा जाता है। बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो अंडमान निकोबार को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। बहत्तर नंबर प्रश्न है, जंगल की आग किसे कहते हैं? जंगल की आग किसे कहते हैं? तो ध्यान रखिएगा बहत्तर के लिए सही जवाब ऑप्शन बी को प्लास को कहा जाता है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। तिहत्तर नंबर प्रश्न है, वर्तमान समय में कितने जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र यूनेस्को की सूची में शामिल है? ऑप्शन आपके सामने है, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा बारह, ऑप्शन नंबर डी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, चौहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति नहीं है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति कौन नहीं है आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा, सागवान। ठीक है, सागवान को आप लोग ध्यान रखिएगा।
ध्यान रखिएगा सगवान जो हो जाएगा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनस्पति का पौधा है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। पचहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सही नहीं है? कौन सा विकल्प सही नहीं है आपको बताना है। तो देखिए अगर बात किया जाए पचहत्तर नंबर प्रश्न को लेकर तो ध्यान रखिएगा उत्तर पूर्वी रेलवे जोन कहाँ है? गोरखपुर। पश्चिमी रेलवे जोन मुंबई और उत्तरी रेलवे जोन नई दिल्ली, ठीक है। वही मध्य रेलवे जोन का बात किया जाए तो ध्यान रखिए तो मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय जबलपुर में नहीं है, कहाँ है? मुंबई, आप लोग ध्यान रखिएगा। नहीं पूछा है, ऑप्शन ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। छिहत्तर नंबर प्रश्न है, सबसे अधिक लंबाई किस रेलवे जोन का है? तो देखिए सबसे अधिक लंबाई अगर पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी उत्तरी रेलवे का, ठीक है। उत्तरी रेलवे का लंबाई क्या है? सबसे अधिक है। और ध्यान रखिएगा इसके टोटल लंबाई अड़सठ सौ सात किलोमीटर, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न सतहत्तर नंबर, कोंकण रेल परियोजना की शुरुआत किस वर्ष हुआ? देखिए इस परियोजना की शुरुआत 1990 में हुआ था, ऑप्शन डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अठहत्तर नंबर प्रश्न है, सर्वाधिक सड़क घनत्व वाला राज्य बताइए। बताइए कौन सा राज्य में सर्वाधिक सड़क का घनत्व है? तो देखिए ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा, केरल होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। उनासी नंबर प्रश्न है, ग्रीन मफलर का संबंध है, ग्रीन मफलर का संबंध किससे है? देखिए ग्रीन मफलर का संबंध आपसे पूछा गया है, ध्वनि प्रदूषण, आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है अस्सी नंबर, देश का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह पूछा गया है, मुंबई, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। इक्यासी नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या पाँच का निर्माण किस वर्ष हुआ? तो देखिए इसका निर्माण आपसे पूछा गया है 2008 में हुआ था, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। बिरासी नंबर प्रश्न है, भारत में पशुओं की गणना कितने वर्ष पर होती है? तो देखिए पाँच वर्ष पर होता है। कितने वर्ष पर होता है? पाँच वर्ष पर होता है पशुओं की गणना, आप लोग इस क्वेश्चन का जवाब ध्यान रखिएगा। तिरासी नंबर प्रश्न है, भारत में साक्षरता दर का मापदंड का उम्र क्या है? देखिए मापदंड का अगर उम्र आपसे पूछ लिया गया है, ध्यान रखिएगा सात वर्ष या अधिक, सात वर्ष या अधिक हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब। चौरासी नंबर प्रश्न है, धर्म आधारित जनगणना के अनुसार सर्वाधिक हिंदू आबादी किस राज्य की है? देखिए सर्वाधिक हिंदू आबादी अगर आपसे पूछ लिया गया है, ध्यान रखिएगा Himachal Pradesh, option number B होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। पचासी नंबर प्रश्न है, 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला राज्य आपको बताना है। देखिए सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला राज्य जो आपका हो जाएगा, ध्यान रखिएगा हिमा अरुणाचल प्रदेश। कौन हो जाएगा? Arunachal Pradesh, option number C आप लोग ध्यान रखिएगा।
ध्यान रखिएगा यहाँ का लिंगानुपात हो जाएगा शिशु लिंगानुपात नौ सौ बहत्तर, ठीक है। वही अगर न्यूनतम पूछा जाए तो हरियाणा ध्यान रखिएगा कितना है, तो आठ सौ चौंतीस है, ठीक है। चलिए छियासी नंबर प्रश्न है, भारत में पहली बार जाति आधारित जनगणना किस वर्ष हुई? देखिए जाति आधारित अगर आपसे जनगणना पूछा गया है, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही। अगला प्रश्न है सतासी नंबर, किसी भी जा-, जाति को एससी और एसटी घोषित करने का अधिकार किससे होता है? देखिए इसे घोषित करने का अधिकार ऑप्शन नंबर सी भारत के राष्ट्रपति को होता है। सतासी के लिए सही जवाब ऑप्शन सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अठासी नंबर प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया? तो देखिए इसका जो प्रयोग किया गया है ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, साइमन कमीशन। कब आया था भारत? उन्नीस सौ अट्ठाईस में आया था। गठन कब हुआ था इसका? तो उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था। आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। यानी कि नवासी नंबर प्रश्न है, चकमा जनजाति कहाँ निवास करती है? चकमा पूछा गया है। देखिए चकमा के लिए ध्यान रखिएगा असम में निवास करती है। ऑप्शन नंबर सी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। नब्बे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पशुपालक जनजाति है? देखिए पशुपालक अगर आपसे पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा पशुपालक हो जाएगा ऑप्शन ए भोटिया जनजाति। आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। और ध्यान रखिएगा यह जनजाति सिक्किम में पाई जाती है, ठीक है। इक्यानवे नंबर प्रश्न है, प्राकृतिक आपदा के जगह आपदा संकट शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया? देखिए जब इस प्रश्न को आप लोग पढ़िएगा तो सही जवाब आ जाएगा द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग। ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। बानवे नंबर प्रश्न है, आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की किस मंत्रालय के अधीन है? यानी कि आपदा प्रबंधन प्राधिकरण किस मंत्रालय के अधीन है? तो देखिए मंत्रालय पूछा गया है, गृह मंत्रालय, आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। तिरानवे नंबर प्रश्न है, छब्बीस दिसंबर दो हज़ार चार को सुनामी की उत्पत्ति हुई, कहाँ हुआ था आपको बताना है। देखिए इसका उत्पत्ति हुआ था हिंद महासागर से। ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। चौरानवे नंबर प्रश्न है, भारत में सबसे ज्यादा प्राकृतिक आपदा से प्रभावित राज्य कौन सा है? सबसे अधिक प्रभावित राज्य अगर आपसे पूछा गया है ओडिशा, आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। पंचानवे नंबर प्रश्न है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य बताना है। देखिए सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य पूछा गया है मेघालय, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है।
छियानवे नंबर प्रश्न है, नादीब चेरी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? देखिए यह हवाई अड्डा हो जाएगा आपका केरल में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी आप लोग ध्यान रखिएगा। संतानवे नंबर प्रश्न है आपके सामने, भारत के भीतर सर्वाधिक रामसर साइट किस राज्य में है? सर्वाधिक पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आप लोग इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर यानी कि आप लोग ध्यान रखिएगा डी को आप लोग ध्यान रखिएगा, कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है अंठानवे नंबर, बादाम पहाड़ लौह अयस्क क्षेत्र स्थित है किस राज्य में है आपको बताना है। देखिए बादाम पूछा गया है, उड़ीसा, आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। निन्यानवे नंबर प्रश्न है, कोयला निर्माण की प्राथमिक अवस्था कौन सा है? तो कोयला निर्माण की प्राथमिक अवस्था आपसे पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी पीट हो जाएगा, निन्यानवे के लिए ऑप्शन नंबर बी पीट हो जाएगा। सर्वोच्च कोटि का कोयला पूछा जाता है एंथ्रासाइट, आप लोग ध्यान रखिएगा। हंड्रेड नंबर प्रश्न है, एक आम मानव को सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति किससे होता है? तो एक आम मानव को सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति जो हो जाएगा चावल, आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस सेशन में मोस्ट इम्पोर्टेंट स्पेशल ज्योग्राफी से जितने भी प्रश्न थे, यानी कि आपका चैप्टर वाइज लगभग हमने तीन चैप्टर तक, चलिए तो हम लोगों का हंड्रेड प्रश्न इस टेस्ट का कंप्लीट हुआ। आप लोग कमेंट में बताइए कि आपका स्कोर कितना हो पाया है, ठीक है। और देखिए हम लोग लगातार इस चैनल के माध्यम से ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी माननीय रोशन सर के नोट्स के माध्यम से जितना भी प्रश्न आपके बिहार_पुलिस में आने की संभावनाएं हैं हम लोग टॉपिक वाइज सॉल्व कर रहे हैं, क्लास में हो रहे ऑफलाइन टेस्ट के प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। तो आप लोग जरूर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए यह चैनल आपके रिजल्ट दिलाने में काफ़ी ज़्यादा योगदान सहयोग करेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और ध्यान रखिए आप अगर ईमानदारी से सेट लगाए हैं तो हमें कमेंट में अपना स्कोर ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है।